आधे राधे फेंड्स नाओ आप लोगों के दो मैंने चैप्टर्स आपको करा दिये एक आपका चैप्टर नूमर 13 एक आपका चैप्टर नूमर 14 13 आपका LPP था और 14 आपका लरणिंग करता यह दोलोंहीं कड़ी चैप्टर इस्टिट्व्ट आपको अलख से लिंग कर आता है यहां सम्स के अंदर प्राइसिंग डिसींग उंधर कोस्तिंग उस्सप्टिंग को अच्छे से कवर करेंगे एवन पॉर सिंप्लेक्स को भी एक बार आप जरूर देखते जाएए कि दिर इस नो टेंशन नाव फ्रेंड्स एच पर एस दा कॉस्टिंग पार्ट इस कॉंसर्ण मैं सबसे पहले आपका बोलूंगा आपको करने के लिए और इस यदो चैप्टर नंबर एलेवन एनलिजे स्टेंडाड कोस्टिंग जप्टर नंबर 11 इसटेंडार कोस्टिंग इसस्टार्टिंग पाइज नंबर 11.1 हम लोगों ने question और answer दोनों साथ में रखें ठाके आपको help हो जाए करके न कुछ भी आप solve कर रहे हैं उसका जो answer है उसका जो भी answer है वो आपको properly आना चाहिए स्टेंडर कोस्टिंग एक ऐसा टॉपिक है कि आपके सारे टॉपिक कोस्टिंग के कोई भी टॉपिक कोस्टिंग का हो उसके उपर डिपेंड करेगा जिस फर्सन को पहुत सारे बच्चे मिस्टे करते हैं कि वह लोग फॉर्मुला बाहर करते रहते हैं उनको concept समझ में नहीं उनके concepts किलियर नहीं है और वो इस्टेंडर कोस्टिंग को क्या करते हैं option पर ले लेते हैं तो ICI भी उनको फिर option पर ही लेता रहता है तो यह भूल यह भूल कभी मत करना कि मुझे इस्टेंडर कोस्टिंग नहीं करना है इस्टेंडर कोस्टिंग option पर लेना है क्योंकि मैं आपको जो सिखाऊंगा उसमें I am not going to use your any formula मैं आपको कोई भी एक single formula भी मैं आपको पूरे subject के अंदर पूरे topic के अंदर आपको एक भी चाहिए आपको decision making है, marginal costing है, surdown point है, limiting factor है, standard costing है, कहीं पे भी not a single formula आपको पूरा logic आपको clear करूंगा लेकिन हां logic के साथ साथ आपको लिखा दूंगा ताकि आप लोगों ने अगर मेरे से इंटर में नहीं पढ़ रखा है या आप लोगों को थोड़ा याद रखनी के लिए याद costing चलेगा, वो पूरा की पूरा चलेगा, on the basis of logic, आपको logic के उपर ही पूरा लेके चलना, एक इसा topic है, जो आपका chapter है, performance analysis उसमें भी काम आएगा, और बाकी के भी costing के, जितने भी chapters है, वो बिना standard costing को समझे, नहीं हो सकते, नहीं हो सकते, नहीं हो सकते, नहीं हो सकते, आपका standard costing, जैसा कि आपके SCMP में आप लोगों ने नाम सुना होगा, इजे case study, case studies आपको बहुत ज़्यादा important है, okay, तो case study के लिए friends आपको ये पूरा logic एकदम clear होना चाहिए, मेरे बहुत सारे friends ने इतनी अच्छे तरीके से case study और theory के वीडियोज डाले हुए, कुछ मेरे students हैं, जो मेरे से पढ़के C.A. बनके 100 डाले हुए हैं, कुछ मेरे colleagues हैं, मेरे साथ पढ़ाते हैं, इतनी मेहनत करके आपको YouTube पर case studies के lecture डाले हुए है, and I'll suggest you, you take the maximum advantage of that, case study में friends क्या रहता है, कि आपको एक particular case का study करके बताना है, कि इस situation में क्या होना चाहिए था, और क्या हुआ, और क यहां से अपन स्टार्ट करते है, this is a case study of BKC, this is your case study of BKC registered, पराबर, suppose, imagine yourself, आप ज़रा सोचिए, imagine yourself, कि suppose you are a chartered account है, आप CA बन चुके है, कैसा लग रहा है, बताईए, आप CA बन चुके है, कैसा लग रहा है, बताईए आप, बिना exam लेकिए, अगर CA बन जाएगा, तो किसको बजानी आएगा, आपको भी बहुत मजा रहा होगा, यह सुनके, क्यों, आप बोलोगे, सर आपने यह question क्यों बोला क्योंकि Chartered Accountant होते हुए, अगर Chartered Accountant होते हुए, आप किसी भी चीज का आंसर करते हो, तो आपके आंसर में दम रहता है, आप बहुत सोच के, समझ के, उस चीज का आंसर करते हो, तो इसके लिए मैंने आपको क्या बता था कि, imagine yourself कि you are a Chartered Accountant, क्योंकि अब मैं जो आप से पूछूंगा, यह आप बहुत ध्यान से आंसर करेंगे, चलो आपने CA Pass कर लिया, CA Pass करने के बाद, आपके डैड इचे, your dad is a very big industry, उनके पास बहुत सारी factories है, तो आपने डैड को बो बोला, कि I wanted to join with you, मैं आपके साथ business join करना चाहता हूं, एकदम ध्यान से, यह case study है, suppose related to a dkc, आप बहुत ध्यान से, चीजों को सुनिये, समझिये, तब जाके आपका pure logic 100% clear हो जाएगा, आपको मैं क्या लेके चला हूँ, कि this is a case study related to your dkc, dkc का CA course है, और आपने CA course pass करने के बाद आपने बोला, डेट को कि, डेट, I wanted to, डेट, I wanted to join your business, डेट को आपने बोला, I wanted to join business, डेट बोले ठीक है, बोले एक अपना गुजरात में factory है, say, जामनगर गुजरात में आपका factory है, जिसी जोर, जामनगर गुजरात के अंदर एक factory है, बोले डेट, फैक्री आप दे देखो, और sales जो है, sales office जो मेरा है, this is my sales office, and my sales office is in Mumbai, आपका sales office, आपका ये गुजरात, गुजरात में आपका क्या है, factory है, और आपका sales office का है, मुंबाई, आप क्या बनगे, आप CA बनगे, बरावत, डेट बोले ठीक है, I'll take care for production, मैं production का ध्यान रखता हूं, और तू sales का ध् and then we will do the business, GST, ये, वो, marketing, pricing, license, वो सब तू देख करके, और मैं क्या देखूंगा, मैं गुजरात की factory को, जामनगर की factory को देखता हूं, तो और अपन business करते है, right, is this clear, तो what is the case study, this is case study related to DKC of a manufacturing concern, आपका manufacturing concern का, ये DKC में आपको देखना है, say yes on our friend, ठीक है, where is your factory, एक बार बोलिए, comment box पर लिए, your factory, your factory is in, जामनगर, गुजरात, where are you, you are in, you are in, Mumbai, right, आपका sales office कहां पर है, आपका sales office कहां पर है, is in, आप CEO होगे, CEO होने के पाद अपने sales office बनाया, Mumbai में, where is your factory, तो factory is in, जामनगर, गुजरात, बराबर, अब जैसे ही अपने opening में, आप अपने sales office पहुँचे, मुंबई में, जिससे जोर, मुंबई, मुंबई में आप अपने sales office पहुँचे, आप अपने sales office पहुँचे, जैसी आप sales office में morning में पहुँचते हो, आपके पास एक customer आता है, एक customer आपके पास चल के आता है, यह आपका customer है, आपने अपना product का नाम रखा, सपोर्ज से, DKC Limited, आपकी company का नाम है, सपोर्ज से, DKC Limited, बराबर, आपने एक customer को, customer आपके पास आता है, और वो customer आके आप से पूछता है, आपको हजार यूनिट बनाके मुझे देनी है, आपको हजार यूनिट बनाके मुझे देनी है, आप उसके हैड है, और आपने बोला कि चलो, अपने बिजनिस करते हैं, डाइड ने बोला, कमपनी का नाप अपमन रखेंगे, DKC Limited, और आपने बोला कि, I wanted to purchase 1000 उनिट्स of product S1, Now, S1 is a totally new product for you, customer क्या बोल रहा है आप से, customer आप से बोल रहा है कि, S1 is a totally new product for you, आप customer को कैसे बताएंगे, कि what is the price of the product, S1 is a totally new product for you, आप customer को कैसे बताएंगे, कि what is the price of the product, क्योंकि problem ऐसा है, कि अगर आपने प्राइस ज़्यादा बोला, अगर आपने प्राइस ज़्यादा बोला, customer won't purchase, अगर आपने प्राइस कम बोला, आपको क्या हो जाएगा, loss हो जाएगा, तो exactly, exactly आप कैसे बताएंगे, कि what is the price of the product, exactly आप customer को क्या बताएंगे, customer खरीदेगा नहीं, cut, और अगर अगर आपने प्राइस ज़्यादा कम बोला, आपको क्या हो जाएगा, loss, आपको क्या करना पड़ेगा, कि you have to first estimate the price, even all the topics of CA final, कुछ भी कहीं, दुनिया में किसी के पास भी, आप एक सुगर के इन जूस वाले के पास जाते हैं, आप उसको बोलते हैं, कि I wanted to purchase one glass of juice, वो juice आपको बाद में निकाल के देगा, price आपको पहले बता देता है, कैसे, आप किसी भी classes में, आप admission लेते हैं, वराबर आपको पढ़ाएंगे आपको बाद में, आपको पहले बता देते हैं, कि what is the price of the product करके, कैसे, यह है DKC system, दानी की costing जो आप बोलते हैं, कि what is the system of दानी की costing, आपको बुरे system को समझना पड़ेगा, कि how exactly this system is working, एक बार अगर आपको system समझ में आ गया, तो case study करना बहुत आपके लिए easy हो जाएगा, बहुत सारे बच्चे ही बोलते हैं, मैंने के क्या problem है, क्यों फेल हो गया, उदर से class लिया, इदर से class लिया, बहुत सारे बच्चे आते, पहले बात नहीं सुनते हैं, इदर उदर से class से लिया ले ले दे हैं, फिर आते हैं, मैं बहुत आपके क्या हो गया, उसके copy देखते हैं, basic ही नहीं मालूँ, इसको यही नहीं मालूँ, यह तो formula ही by heart करता रहा, फिर उन से पूछते हैं, क्या हो गया, नहीं सर, I have a problem only in case study, आरे बाबा, बागी के 11 topic तेरे को आते हैं गया, 11 institute के topic हैं, दो मेरे topic हैं, learning curve और LPP, वो तेरे को आते हैं गया, 12 topic तेरा case study है न, बागी के 11 topic आते हैं, पूछू क्या कुछ, लब बहु लो गया, नहीं आते हैं, तो भाईया पहले आप वो 11 topics को तो perfectly करो, उनका ही तो application से आपको क्या बनेगा, आपकी case study बनेगी, 11 topic में सबसे पहला topic आपको कौन सा सीखना है, सबसे पहला topic आपको सीखना है, standard costing, कभी भी costing अगर start करना है, तो सबसे जो important है, सबसे जो important है, वो आपका क्या रहेगा, standard costing, where is your factory, your factory is in Jamnagal Gujarat, where is your sales office, your sales office is in Mumbai, आपका sales office कहां पर है, Mumbai, एक customer आपके पास आता है, एकदम visualize करीए अपने mind में, customer आपके पास आता है, आपकी company का नाम है DKC Limited, आपके पास आता है, आप heados के, आपने sales office समाल रखा है, आप से पूछता है कि, I wanted to purchase 1000 units of product as well, आप उसको कैसे बताएंगे, कि what is the price of the product, the question is what, अगर आपने price ज़्यादा बताया, अगर आपने price ज़्यादा बताया, तो आपको क्या हो जाएगा, customer भाग जाएगा, customer आपसे खरीज़ेगा, नहीं, अगर आपने price कम बताया, आपको क्या हो जाएगा, आपको क्या हो जाएगा, आपको हो जाएगा loss, तो आप उसको कैसे बताएंगे, कि what is the price of the product, इसके लिए friends, आपको सबसे जो important है, आपको करना पड़ेगा, estimation, your estimate, यह आपको बनाना पड़ेगा, इसे budget, आपको, क्योंकि आप customer को यह नहीं बोल सकते कि नहीं, मैं पहले बना लेता हूँ, फिर मैं देखूंगा what is the cost, then I'll add the profit, and then I'll, even the actual production takes place, even the actual production takes place, after the approval of customer, even the actual production takes place, after the approval of customer, but you have to give the cost, before the actual production, even the actual production takes place, after the approval of customer, but you have to give the cost, before the actual production, this is the beauty of दान की कोस्तिंग, यह जो beauty है, दान की कोस्तिंग की, कि even your actual production takes place, after the approval of customer, but you have to give the cost, before the actual production, क्या करना पड़ेगा, आपको क्या करना पड़ेगा उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा even the actual production takes place after the approval of customer but you have to give the cost before the actual production आपको क्या करना पड़ेगा कि you have to estimate you have to make the budget अगर आपको याद हो इंटर में अगर आप मेरे से costing पड़े तो तो ठीक है नहीं तो आपको अगर याद हो कि पहला आपन का topic था is a cost sheet what is cost sheet it is a statement which is showing total cost of production as well as unit cost of production it is a total cost of production as well as unit cost of production what is cost sheet बोलो it is a statement which is showing total cost of production as well as unit cost of production सबसे पहला आपन क्या बनाएंगे this is your step number one is cost sheet cost sheet means it is a statement which is showing total cost of production as well as unit cost of production आप customer को बोलिये sir आप बैठिये मैं आपको बताता हूं what is the price of the product it means सब से पहले cost sheet suppose for 1000 units of S1 cost sheet आपने मनाया cost sheet आपने मनाया this is your step number one step number one is a cost sheet cost sheet for 1000 what is cost sheet it is a statement which is showing total cost of production as well as unit cost of production total cost you divide in two direct material direct lever direct expense मिलके क्या बनेगा अब आपने customer को बोला कि sir please आप बैठिये मैं आपको बताता हूं कि what is the cost of 1000 units of product एसे बहुत ध्यान से आप समझें यही तो important है क्या हो गया को कि आप मुझे बताइए यह system costing नहीं सीखेगा बच्चा तो क्या करेगा चार्ट एकांटेंसी कोर्स करके चार्टेंसी कोर्स करने के लिए आप उनसे बहुत आगे से हो जाएंगे नियूजव साले बच्चों से मेरे सी एमपी के बच्चे बहुत ज्यादा आगे जाएंगे क्योंकि आपको costing बहुत बता है अजि बोलते थे प्रॉफिसर एड़म इसमिल किसी साइंस पूर्स में आता था यार कभी सवनु जैन के नाम से क्यों नहीं है डेफिनिशन करके न कभी डॉक्टर मंमौन की लिप कम क्यों नहीं है डेफिनिशन कले यह अशीक्ता वहीत तो फिर मैंने सुचा तो अपने को अच्छा लगता है जो फॉरिनर लोग है उनको बोलनी का अच्छा लगता है कि तुम्हारे नम पर देफिनेशन अपने नम पर तो पुरा सब्जेक्ट है रहे वर्ड में पूरे संसार में दुनिया में पहला में एक ऐसा प्रॉफेसर हो जिसके नम पर पुरा आन की कोस्टन नहीं लाइफ लिए जरूरी है पानी ऐसे कोस्टनीम पर दानगे हुआ से हम सभान को बोलने है कि हाजार यूनिट का आपने को ऑडर मिला हजार यूनिट के ओडर को हम उसको कैसे बताएंगे कि वाटश ऑर्रॉड्वाइस्ट अगर हम नहीं बताएंगे तो यह वो खरीदेगा ने हमारी problem क्या है को अगर मुश्कों नहीं बताते हैं तो customer खरीदेगाँ नहीं में हमको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा essay कडरना पड़ेगए हुत करने के लि sew UP क्रवें स्ट्रीह में क्या बना रहें instead अम चेप लो सीट्वर में क्या बना रहें material यह आपने का किया estimate यह आपने का किया estimate बराबर क्या क्या estimate किया एक आपका रहेगा production manager एक आपका रहेगा rate manager and then you find out the total cost यह आपका क्या हुआ estimation और इसको हम बोल सकते हैं standard या budget क्या बोलेंगे estimation standard और budget आपने सबसे पहले production manager को phone लगाए आपने customer को बोला सर आप बैठिये मैं आपको बताता हूँ what is the price of the product सबसे पहले सबसे पहले आपने क्या किया production manager को phone लगाए कि पुझा सर कैसे है भावी जी कैसे है भावी जी को छोड़ो काम की बात करो बोले सर बोले सर आई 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 हैवन ओडर और 1000 units of product S1 1000 unit of S1 बनाने का मुझे order मिला है एक customer है वह इस तरह का specification दे रहा है इस तरह का product होना चीए यह आपका product है S1 और उसकी मुझे 1000 unit की 1000 unit की मुझे order मिली है Can you tell me 1000 unit को मनाने में कितने kg material लगए तो जो production manager उसमें calculate किया वह इस तरह का product बनाना है तो एक unit अगर top class quality of material रहेगा अगर एकदम बढ़िया quality का material रहेगा एकदम top class quality का material रहेगा तो 10 kg per unit अपना लगएगा इसका मतलब 1000 units into 10 kg and this comes to 10,000 कभी भी costing में 1000 multiply by 10 रहेगा तो 10,000 जैसे 2 multiply by 3, 6 होता है 5 multiply by 2, 10 होता similarly 1000 multiply by 10 आपका क्या रहेगा 10 you wanted to write the note आपको note लिखना है 1000 multiply by 10 रहेगा तो हमें इसा देखो without calculator कितना बड़ा calculation किया मैंने without calculator 1000 units into 10 kg आपका क्या हो जाएगा 10,000 kg ठीक है 10,000 kg फिर हम लोग ने rate manager को पूछा कि I wanted to purchase I wanted to purchase 10,000 kg of material I wanted to purchase 10,000 kg of material can you tell me कि एक material एक material का kg का क्या rate है उसने पूरा calculation किया calculation करनी के बदद आपको बोलता है 10 rupees per kg this comes to 1,000 बोलो 10,000 multiply by 10 without calculator without calculator सब लोग बोलो 10,000 multiply by 10 क्या होगा वान ले it means आपका यह क्या हो गया direct material this is your direct material estimate किया estimate बोल सकते हैं standard बोल सकते हैं budget बोल सकते हैं production manager से बाद for timing you forget it you are learning for exam पहले पूरा मेरा system समझो how exactly this दान की costing इस भार की आपको सबसे पहले क्या सीखना है friends सबसे पहले आपको सीखना है how exactly this दान की costing is working दान की costing काम कैसे करती है वो चीज़ आप समझे करके estimate किया standard budget आपने बात किया production manager से 1000 unit 10 kg आपका क्या हो जाएगा 10,000 rate manager को phone लगाया पूबल का 10 rupees पर kg आपका total cost total cost क्या हो जाएगा rupees 1 lakh this is for 1,000 units of SME अब जब हम देखेंगे जब actual हुआ तो क्या हुआ बाद में देख लेंगे अब आप आजएए second आपका आजएए suppose direct labor एक production manager rate manager total cost डारे के वर डारे के वर में आपका रहेगा production manager rate manager and total cost अपने phone लगाया production manager को उचासर कैसे हो भावी जी कैसे है क्या बार बार भावी जी पूच रहा है काम की बात करना बोले sir we have got one thousand units का one order for s1 यह उसका like you know specification है इस तरह का एक product बनाके दिना है s1 आप मुझे बता पाएंगे एक unit को बनाने में कितने hours लगेंगे वो बोलता है कि first class skilled worker रहेगा तो आपका this is estimate यह standard और budget इसको कुछ भी बोल सकते है पन यह आपका लगेगा पुलता है 10 hours per unit it means 1000 units into 10 hours 10,000 rate manager से पूचा कि भी what is the rate is going on बोले 10 rupees per hour आपका total cost हो जाएगा say rupees 1 it means 1 lakh is the cost of material 1 lakh is the cost of labor 1 lakh is the cost of labor direct expense nil आपका prime cost 2 lakhs suppose timing there is no indirect cost it means your total cost total cost is 2 lakhs and you want to charge a profit of 2 lakhs you want to charge a profit of 2 lakhs आपका sales value आपका sales value हो जाएगा 4 lakhs this part is clear बोलो first इजे material material आपका लोगो ने लेलिया 10,000 kg at the rate of 10 1 lakh direct labor 10,000 hours at the rate of 10 1 lakh direct labor 1 lakh prime cost 2 lakhs indirect cost total cost plus profit and this comes to 4 lakhs it means 1 lakh is your material cost 1 lakh is your labor cost 1 lakh 1 lakh timing there is no other cost total cost 2 lakhs charge a profit 2 lakhs and this comes to 4 lakhs 1 lakhs 1 lakhs 1 lakhs 1 lakhs 1 lakhs 1 lakh 2 lakhs यह only 3,90,000 तो आपका क्या हो जाएगा टार्गेट सेलिंग ताइस राइट ना अभी तो आपन ट्रेडिशनल मेथड कर रहें फिर अपन मोडन मेथड में जाएंगे ओडिशनल मेथड इस वाट इस टार्गेट कॉस्ट ना आ यू फोलेंग ओना यह आपका क्या हो जाएगा सेल्स वैल्यू एंड सेल्स वैल्यू और पीज फॉर लेक्स सेहिए आसा ना इट ना इंडीर्ट मेट्रियल कॉस्ट रूपीज बन लेक्ड डारेट कॉस्ट बन लेक ओन्यू ऌबत कर दम सेल्ट कॉस्ट हो घ्राइग चूस्ट ओ गया लिजथẫn को और द्धर को लगा वहद है मनेक सत्वर को प Uno lectures ॉर्थशन। दर एक्शल प्रड़क्शंट प्लैस के समर्ट उक्षप सॉर्स आप्र ओंट दा आप्र आप्र वाल प्रपोस्टमर। यहां प give the cost before the actual production, we can give the cost before the actual production, say yes or no friends, we can give the cost before the actual production, कितना cost इसको बोलेंगे, कितना sales value बोलेंगे, 4 lakhs अप्रेंगे, आप friends, it's very interesting, याप लोग जरा यहां से सुने, what is the interesting part, यह आपका हुगया है step number one, now you come to friends, your step number two, this is your step number two, this is your step number two, profit and loss account, profit and loss account is always based on actual, क्योंकर जो PNL account है, वो हमें से किस पर बेस्ट करेगा friends, your PNL account is always based on actual, okay, जब, okay, it means, आपको sales, कितना मिलेगा friends, buy, sales, sales is 4 lakhs, what is your sales, sales 4 lakhs, customer ने बोला, sir done, I wanted to purchase, हम लोगो ने production किया, production करने के बास, sale किया, sale करने के बाद हम को कितना sales value मिल रहा है, हम लोग को sales value मिल रहा है, total 4 lakhs, what is the sales value we are getting, we are getting a sales value of 4 lakhs, जब, हम अक्चुल करने के, so instead of material 10,000, material used 11,000, at the rate of 11 and this comes to 121, 11,000 hours at the rate of 11 and this comes to 121, 121, जब आप actual production करने गए, जब आप actual production करने गए, तो instead of 1 lakh, आपका material कितना use हो गया, 121, जब आप actual production करने गए, एक लाग रुप्य आपका labor cost लगना चीए, ठीकन आपका labor cost कितना आ गया, 121, it means 2, material, 121, 2 labor, 121, and 2, net profit, 4 lakhs, 4 lakhs, minus 121, minus 121 is, 158, आपका क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, बोलो 158, जब आप actual करने गए, 11,000 at the rate of 11, 121, 11,000 at the rate of 11, 121, material 121, labor 121, sales 4 lakhs, and net profit, and this comes 2 lakhs, 4 lakhs, आपका क्या हो जाएगा, net profit, net profit, प्रॉब्लम यह आता है, यह साल था प्रॉडक्शन किया, sale का दिया खतम, अब डैड़ी बोलते हैं, यार तूने तो बोला था कि 2 lakhs का profit होगा, cost rate में किया था ना, 2 lakhs का profit, लेकर आपको profit कितना हो रहा है, only 158, actual जो आपका profit हो रहा है, 158, जबकि होना कितना चीए था, आपको होना चीए था, profit 2 lakhs, आपको profit कितना होना चीए था, आपको profit होना चीए था, 2 lakhs, लेकर आपको profit कितना हो रहा है, only 158, only 158, सही है सुना, आपको होना चीए था profit, rupees 2 lakhs, लेकर आपको profit कितना हो रहा है, only 158, साल खतम हो गया, बात खतम हो गी, suppose again suppose again same customer आपके पास आता है suppose again same customer आपके पास आता है और आपसे आके पूछता है I wanted to purchase again 1000 units of product S1 क्या आप उसको 4 lakhs में दे दोगे जो कि आपको minimum profit चीए 2 lakhs आपको profit आ रहा है 158 या फिर आप अपनी cost को revise करोगे मतलिए comment कर गए क्या आप उसको 4 lakh में बना के दोगे तो profit आपको 15080 होने वाला है या फिर आप revise करके cost of उसमें 2 lakhs रुपीज एड़ करोगे क्या करोगे आप मुझे comment box में comment करके बताए तो फिर मैं आप समझ पाऊंगे कि आपको कैसे समझ में आ रहा है यह चीज परफेक्टली आपको बरबर से यह जा रही है आपके समझ में आ रही है या नहीं आ रही है इसके लिए friends हम क्या बनाएंगे आपके को देखना पड़ेगा कि whether this loss is a controllable loss और uncontrollable loss सबसे पहले आपने रिजे प्रॉफिट एज पर कोशीट क्या प्रॉफिट आपने सोचा था कोशीट पर टू लेक्स क्या प्रॉफिट आपने सोचा था क्या प्रॉफिट आपने सोचा था अब material cost, क्या आपने सोचा था, लेकिन क्या material cost आ रहा है, 121, it means due to due to material, आपको कितने का loss हो गया, 21,000, then, due to labor, आपको कितने का loss हो गया, 21,000, and this comes to 158, आपको कितना था, आपने क्या profit सुचा था, जब को सीट बनाई थी, टूलेक्स, लेकिन जब आप एक्च्वल में गए, तो, वन लेक्ट की जगए material यूज हो गया, 21,000 material की वे इसे loss हो गया, लेवर आपने सोचा था, वन आ रहा है, 121, टेवर के वे इसे 21, और आपका profit, एच पर P&L account कितना आएगा, this comes to 158, आपका P&L account का जो profit है, उसके साथ मैं जो गया, अब आपको ये देखना है, कि ये जो loss हुआ है, 21,000 का, ये जो आपने loss किया है, 21,000 का जो आपने loss किया है, वो loss controllable है, या वो loss uncontrollable है, तभी तो आप decision ले पाएंगे, यही तो performance analysis है, यही चीजे तो हमें business देती है, हमारे दाने की costing का, जो consistency business है, वो यही तो है, हमको यही तो बताना है company को, कि ये 21,000 controllable loss है, कि uncontrollable है, ये 21,000 रुपीज, controllable loss है, कि uncontroll, next time आपको क्या लेनी का, जब आप cost sheet बनाओगे, तो next time आपको क्या material का cost, 1 lakh लेनी का, कि material का cost, 121 लेनी का, हमको वही तो student को समझाना है, यहां से आपका काम start होता है, और यही पार्ट आपका पूरा costing, so beautifully, इतना चाँ आपने draft किया था, S.E.M.P. क्यों हटा दिया आपने, समस्ता नहीं है करके, यही से तो आपको पता चलेगा, यही से तो बच्चे को पता चलेगा, performance analysis, performance analysis means आपने क्या सोचा था, क्या हो गया, हो गया तो क्यों हुगा, whether this loss is controllable or uncontrollable, are you following or not? यह loss आपका controllable है, यह यह loss आपका uncontrollable है, तो इसके लिए हम क्या करते हैं, इस जोर step number four, इस जोर step number four is, analysis of, variance, step number four, आपका क्या हो जाएगा, फ्रेंड्स, this is your analysis of variance, analysis of variance, सबसे पहले आपने लिजे, इस को स्टिंग की लेंग्विज़ में बोलेंगे, material, material, cost variance, क्या cost आपने सोचा था, one leg, क्या cost आपने सोचा था, one leg आ रहा है, one twenty one, so there is a loss of, twenty one thousand, आपने क्या cost सोचा था, one leg, आपको क्या cost आ रहा है, one twenty one, there is a loss, loss of rupees, is twenty one thousand, now who is responsible for this loss, एक को हम बोलेंगे, production, manager, और एक को हम बोलेंगे, purchase, manager, एक को हम बोलेंगे, production manager, और एक को हम बोलेंगे, production manager ने आपको क्या बोला था, ten thousand kg material लगेगा, लेकिन actual में क्या लगा, eleven thousand kg, और उसकी बज़े से हमें loss कितना हो गया, उसकी बज़े से हमें loss हो गया, one thousand kg, production manager ने आपको क्या बोला था, कितने kg material लगेगा, production manager ने आपको क्या बोला था, कितने kg material लगेगा, उसने बोला, ten thousand kg material लगेगा, यह उसने बोला था, लगा कितना, 11 thousand, कितने का loss हो गया, loss हो गया आपको, one thousand kg, अब आपको monetary terms में देखना है, आप उसको बोलते हो, भाई 10,000 आपने में बोला था, मैंने 11 पर्चेस किया, 1000 kg एक्स्रा लग गया, और I bought at the rate of 11, तो आपकी बज़े से 11,000 का लॉस हो गया, आप उसको क्या बोलोगे, सर आपने बोला था, 10,000 kg में लगेगा, ठीक है साथ, 10,000 kg लग रहा है, लगा कितना, 11,000, कितना एक्स्रा लगा, 1000, क्या रेट से आपने पर्चेस किया, 11, आपको लॉस कितना हो गया, 11,000 kg, आपको लॉस कितना हो गया, 11,000, विल यू एग्री, आं मैंने आपको बोला था, 10,000 kg मेट्रियल लगेगा, मैंने आपको क्या बोला था, 10,000 kg मेट्रियल लगेगा, लेकन लगा कितना, 11,000, कितना एक्स्रा लगा, 1000, agree, इसका मतलब अगर आपके प्रोडक्शन मेनिजर ने 10 की जगह 10 में पर्चेस किया होता अगर आपका प्रोडक्शन मेनिजर 10 की जगह 10 में पर्चेस करता तो मेरी वज़े से कितना लॉड अगर पर्चेस करता मेरी वज़े से क्ते लॉग फ्रोड को अगर केजर होता था अmee 10,000 it means whenever there is a quantity part whenever there is a quantity part you multiply by standard rate whenever there is a quantity part you multiply by standard rate whenever there is a quantity part multiply by standard rate okay इसका मतलब अगर आपको इसको फॉर्मूला में देखना है बहुत बच्चों को फॉर्मूला का रहता है और आपको अगर आपको intermediate में अपने मेरे साथ पढ़ाया तो फॉर्मूला की जरुवत ही नहीं नहीं पढ़ाया तो यह क्या फॉर्मूला था याद है standard cost minus actual cost इसको बोलते हैं material cost वेडियांट इस इस दर लॉस ड्यू टू material cost material cost की वैसे कितने का loss हो गया वन लेक को सोचा था 121 आ रहा है कितने का loss हो गया इसके लिए कौन जिम्बेदार है एक आपका production manager एक आपका purchase manager नहीं क्या बोला था 10,000 kg material लगना चाहिए लगा कितना 11,000 into 10 आपका loss कितना हो जाएगा 10,000 इस फॉर्मूल आपका बन जाएगा this is standard quantity minus actual quantity into standard आपको चाहिए आप formula करो लेकिन मेरे साथ रहे के आपको formula कुछ भी help करने वाला नहीं है आप एक के concept को लेकर चलोगे तो आपका काम होगा अगर आप concept को लेकर नहीं चलोगे तो आपका काम नहीं हो इस यह आपका क्या हो जाएगा यह आपका क्या हो जाएगा बोलो standard quantity minus actual quantity into standard रेट मेनेजर क्या बोलता है रेट मेनेजर बोला था 10 रूपीज में खरीदूंगा लेकिन उसने खरीदा किसमें 11 कि आप और में बेटे क्लास के अंदर बहुत लॉजिकली आप सोचें यह यह आपको क्यूरर हुआ वेनेवर देट यह पांटिटी पार्ट मल्टिप्ला बेस टर्नेट रेट अगर आपका पर्चेज मेनेजर टैन की जगा टैन में पर्चेज करता तो लॉस कितना होता था टैन थाउजन मैंनेस लेवन थाउजन वन थाउजन एक्स्ट्रा इन्टू टैन यह आपका क्या हो जाएगा बोलो टैन जाउज़ से यह सुनोर अभी आप और मैं दोनों जन बैटे हुए क्लास के अंदर मैं बोला देख नीचे ना डाउन एक एपल वाला खड़ा है डाउ कि एफ और एपल कि यह बोलना है एड़ रेट ऑफ रुपीज टैन एप तस रुपे का एक एपल है तो देख ऐसा का दो एपल लेके आप एप यह 20 रुपीज लेके जा यह दो एपल लेके आप और अपन एक एपल ब्रेक में खा लेंगे अब आप नीचे गए आप नीचे गए तो एपल वाले के पास एपल खतम उसके पास एक ही एपल बचा और बोलता है नहीं मैं तो 11 रुपीज में बोला आप नेगा ठीक है अब भी सर ने बोला है तो लेके चलते एक एपल आपने क्या किया 11 इंटू 1 11 रुपीज का एक एपल पर्चेस कर लें आप लेके आगे लिए अब बेराबर आपने बोला चलो आजा आजा खा लेंगे ठीक है अब मैं आपको बोलता हूं यार मैंने आपको बोला था 10 आप क्या रेट में लेके आए एपल 11 वन और मैंने आपको दो एपल लाने को बोला था तो आपकी वेसे टू रुपीज का लॉस हो गया विल्यू एग्स आप मुझे बताएए कि आप एग्री करेंगे घरी लुपीज के एपल की जगे आप्ने कितना एपल लाये 11 इंस्ट एक्समें वन और मैं आपको बोल रहा हूं कि आप तो बोला क्या चाहिए करेंगी आंसरे नो है और बोलो 10 की जगए मैंने कितना pay किया 11,10 की जगए मैंने कितना pay किया 11,10 की जगए मैंने कितना pay किया 11 ces1 के नेशाNew वान्रूपी एक्स्रा प द खी चार्टो तो मेरीज लोज कितना होगा? वन रुपी ही होगा ना, it means whenever there is a quantity part, multiply by standard rate, whenever there is a rate part, multiply by actual quantity, आपने actual quantity कितना खरीज़ा है, only one effort, it means, क्या rate था 10, 10 की जिका आपने क्या पे किया, 11, लेकिन वार्ट तो quantity खरीज़ा था, 11,000, और आपको लॉस हो जाएगा, 11,000, अपका लॉस हो जाएगा, 11, और इसी को अगर आपको यादू तो formula था, standard rate minus actual rate into actual quantity, और आपका total loss हो जाएगा, रुपीज 11,000, आपका जो total loss हो जाएगा, तो total loss हो जाएगा, रुपीज 11,000, यह आपका 11,000 का loss हो जाएगा, यह आपका 10,000 का loss हो जाएगा, और यह आपका total हो जाएगा, 21,000, इस 21,000 का जो total loss हो जाएगा, उस पर से 10,000 production manager और 11,000 rate manager, परफेक्टली आपको clear हो जाएगा, अब हम इन manager से पूछेंगे, यह जो 10,000 का loss हो जाएगा, आपने बोला था, 10,000 लगेगा, ठेकिन आपने यूज किया 11,000, अभी next year 10 लगेगा कि 11 लगेगा, वो आपको बोलता नहीं, I told you first only, I told you first only, कि we want first class quality of material, but your material was not up to the mark, मैंने आपको पहले ही बोला था, कि we want first class quality of material, मैंने आपको क्या बोला था, कि हमको first class quality of material चाहिए, but that material was not up to the mark, material up to the mark नहीं था, इसका मतला मुझे स्क्रेप निकालना पड़ा, 1000 kg, मुझे स्क्रेप निकालना पड़ा, 1000 kg, it means whenever there is a loss, ये लाइन आप मेरी हमेशा जिंदगी पर याद रखना, कि whenever there is a loss, because of your own mistake, that loss you can't recover from the customer, whenever there is a loss, because of your own mistake, that loss you can't recover from the customer, और if you are going to recover, you cannot survive, because your cost of production will increase, it means even the consumption is 11,000, next year अगर आप अच्छा quality का metal लेंगे, तो ये आपको लेना पलेगा, 10,000 kg, it means अगर controllable loss है, अपनी बज़े से loss हुआ है, तो आपको change करने की जरूरत नहीं है, अगर अपने को लगता है कि नहीं, ओ, production manager बोलता है, नहीं सर आपने मुझे उच्छा था भावी जी कैसे है, तो I got very confused, मेरे को बहुत confusion हो गया, तो सर मेरे को नहीं मालमता, मेरे को लगा 10 kg लगेगा, तेकिन minimum अपने को अच्छे ये, 11 kg per unit, it means next year अगर ये बोलता है कि 11 लगेगा, तो this is an uncontrollable loss, और next year आपको लेना पलेगा, 11,000 kg, not 10,000 kg, आपको rate manager बोलता है कि मैंने तो आपको 10 बोला था rate, क्या हो गया, ऐसा क्या हुआ, controllable है या uncontrollable है, पुले नहीं सर, rate तो 10 ही है, लेकिन इस पार क्या हुआ, दिरवोजे election इन गुजरात, और हमको सर मैट्रेल नहीं मिल रहा था, हमको ये order complete करके देना था, इसके लिए 10 कीज़े किजए कि सर मैंने 11 पे किया, तो ये सब अपन performance analysis के टाइम के करेंगे, आपका chapter number 7 है, performance analysis, वहाँ पे हम लोग इसको करेंगे, लेकिन पहला आप ये बताएगे, ये पार्ट आपको clear हो रहा है या नहीं है, ये आपको एकदम clear हो रहा है, कि whenever quantity part multiply by standard rate, whenever the rate part multiply by actual quantity, अब आप खोलेजे, मैंने आपको दिया हो है, इनको बार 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 lecture को सुनिए, तब जाके आपका concept clear होगा, मैंने आप कुछा बताएगा, where is your factory, your factory is in Jamnagar, बुजराद, you are sitting in Mumbai, Mumbai में आप बैठे, आपके पास कोई customer आएगा, सबसे पहले आप क्या बनाएगे, cost sheet, estimate करेंगे, सब concerned person से बात करेंगे, आप cost sheet बनाएगे, step number two, आप क्या बनाएगे, your profit and loss, वो actual case पर रहेगा, step number three, reconciliation, step number four, your analysis of variance, analysis of variance तक ही है, आपके syllabus में, आगे जलके फिर analysis of variance है, performance analysis में, comments part and all, perfectly clear, अब जड़ा देखे, मैंने आपको theory notes दिये हुए है, यह page number, page number 11.1 पर आप जड़ा देखे, point number, points to be remember at the time of analysis for variance, points to be remember at the time of analysis for variance, whenever there is a quantity part multiply by standard rate, whenever there is a quantity part multiply by standard rate and whenever there is a rate part multiply by actual quantity and whenever there is a quantity part multiply by standard rate and whenever there is a rate part you multiply by actual quantity. Dousra point very very important, analysis of material, labor, variable overhead is always based on actual production. मैंने लिखके दिये हैं सारे points आपको, solution book आपके पास होनी चीए, अगर आपके पास नहीं है तो मुझे WhatsApp करिए, 9820030925, 9820030925 पे आप जो WhatsApp करिए मैं आपको बेज़ देता हूं, 11.1, material, labor, variable, overhead is always based on actual production. तो material, labor, variable, overhead is always based on actual production. मैंने आपको बोला कि हजार यूनिट मेरे को बनाना है, हजार यूनिट मुझे बनाना है, किसका S बनका, कितने kg material लगेगा, आपने बोला यार, अगर first class quality का material लएगा तो, 1000 into 10 kg per unit, it means 10,000, rate manager से पुचा, क्या rate चल रहा है, बोले 10, अपका total cost क्या हो जाएगा, rupees 1, आपको क्या हो जाएगा, आप मेरे production manager है, मैंने आपको क्या बोला हजार यूनिट बनाने का है, एक यूनिट को बनाने में कितना kg material लगेगा, आपने बोला 10,000 kg, इत्मिस आपका कितना हो जाएगा, 10,000 at the rate of 10, 10,000 kg, rate आपका क्या रहेगा 10, आपका total cost क्या आजाएगा, जब आप actual production करने गए, आपको क्या लग गया, 1200 यूनिट आपने बनाए, ऐसा थोड़ी है कि 1000 का order में मिला तो exact अभी कभी, उपर नीचे भी हो जाता है, यूनिट कम ज्यादा हो सकती है, अपने stock क्लियर होना लिए कि customer को पुछेगा तो हम क्या करेंगे, 1200 यूनिट आपका actual production हो गया, अब actual material used, 13,000 kg at the rate of 10, 1,30, 13,000 kg material actually used at the rate of 10, और आपका material cost कितना आ गया, 1,30,000, 13,000 kg, 13,000 kg material actually used, और 10,000, 13,000 it means 3,000 kg का आपका loss हो गया, अब मैं आपको बोलता हूं यार, आपके तो बोला था, 10,000 में बन जाएगा, ठेकर आपके production कितने में किया, 13,000 kg, क्या आप agree करेंगे, आप क्या बोलेंगे सर, मैंने 1,000 के लिए आपको 10,000 बोला था, आपने actual production कितना किया, 1200, तो मैंट्रियल लेबर वेरियबल ओबरेड दानी सर ने बताय था कि नहीं आपको, कि जब तक समंदर में पानी रहेगा, कॉस्ति में प्राफित दानी रहेगा, आप भी दानी सर के स्टूडेंट हैं, मैं भी दानी सर का स्टूडेंट हूं, दानी सर ने क्या सिखाय था अपने को, मैट्रियल लेबर वेरियबल ओबरेड इस ओल्वेज बेज़ बेज़ ओन एक्चुल प्रडक्शन, तैन थाउजन केजी मैट्रियल लगेगा, किस के लिए, वन थाउजन यूनिट्स, आपने बनाया कितना है, कितना लगना चाहिए, 12 लगना चाहिए, यहाँ पर आएगा 12,000, 12 लगना चाहिए, लगा 13, it means yes, you are responsible for 1000, it means material लेबर वेरियबल ओबरेड ओल्वेज बेज़ बेज़ डॉन एक्चुल पर इन दोनों को compare 10,000 और 13 को नहीं कर सकते, 10,000 किसके लिए था, 1000 यूनिट्स के लिए था, और यह किसके लिए है, 1200 यूनिट्स के लिए, तो कभी भी आएगा, और detail में मैं आपको कराऊंगा, तो point number 2 मैंने आपको दिया है, page number 11.1 पे, analysis of material, labor, variable overhead is always based on actual production, को किसके depend करेगा on actual, now friends, सबसे जो important है, इस बार जो exam में सम आया था, May 22, May 22 में आपका जो आया था, May 22, इसी जौर May 2022, May 2022 में जो सम आया था, वो इसी के उपर base होके आया है आपका May 22 में जो आपका sum आया था वो इसी के उपर base होके आया था पुरा की पुरा ये concept थी उन्होंने May 22 में और फ्रेंग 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 गारंटी है maximum student का वो गलत हुआ होगा मैंने उसका वीडियो भी रिकॉर्ड करके डाला हुआ है मेरे यूट्यूब चैनल पर आप देखिए कितना conceptual question है हिल जाओगे आप देखके वो चरूर आप देखिएगा वीडियो May 22 का एक question में डाला हुआ है May 22 में इस्टरनर costing का आया था आप देखिए मैंने क्या लेखा है point number 3 में budgeted profit equal to budgeted selling price minus budgeted cost budgeted profit equal to budgeted selling price minus budgeted cost but actual profit equal to actual selling price minus budgeted cost यह जड़ा ध्यान रखना it means budgeted profit equal to your budgeted selling price minus budgeted cost budgeted selling price minus budgeted cost but actual profit equal to actual profit equal to actual selling price minus budgeted cost actual profit equal to actual selling price minus budgeted cost थोड़ा सा confusing लग रहा है आपको बोलिए yes or no थोड़ा सा confusion लग रहा है आपको यह क्या होना चीए actual profit तो क्या होना चीए actual selling price मैंने आपको क्या बता है points to be remember at the time of analysis for variance points to be remember at the time of analysis of variance यह points आपको कब ध्यान रखने at the time of analysis for variance यह points आपको कब ध्यान रखने at the time of analysis for variance यह पूरा concept सुनने के बाद आप में 22 वाला सम जरूर देखना तो आपको confidence आएगा कि मैं क्या बोलना चाहरा था आपको are you following or not यह अब जरा बराब बर से जहां से सुनिये budgeted profit equal to budgeted selling price minus budgeted cost but actual profit equal to your actual selling price your actual selling price minus your actual selling price minus your actual selling price minus friends actual selling price minus budgeted cost अब इसको आप जरा देखिये मैंने एक example भी लिखा है आपको solution book में दिया हुआ है and this example related to your responsibility of product manager this is your responsibility of profit manager responsibility of profit responsibility of profit manager responsibility of profit manager suppose आप मेरे profit manager है आप मेरे कौन से manager है you are my profit manager मैंने आपको बोला कि यह आपका एक बज़ट है कि यह कि प्रोड़क्ट है सपोज पीवन उसके आपको यूनिट सेल करने हैं कि 1,000 selling price रहेगा हान्डरेट कोस्ट आएगा 80 आपको प्रोफिट कमा के दिन आए 20 आद आपका टोटल प्रोफिट हो जाएगा से 20,000 आपको budget बनाना है budget में आपका एक product है P1 उसके 1000 unit बेचने है selling price 100, cost 80 profit 20 और आपका total profit क्या हो जाएगा 20,000 जब आप actual में sale करने गए actual में sale करने गए P1, 1000 unit selling price 100 cost आपका हो गया 90 profit आया 10 और यहां पर profit आया 10,000 अब मैं आपको बोलता हूँ यार आपको तो बोला था 20,000 पर आपने profit कमा के दिया 10,000 आपकी बज़े से 10,000 का loss हो दो इसी के उपर आपका May 22 वाला question है इसी के उपर आपका May 22 वाला question है क्या बोल रहा है फ्रेंस actual में आप क्या करने के P1 आपने 1000 उनिट सेल की 100 रुपे के इसाब से 90 रुपीज 10 रुपीज और आपको profit आया 10,000 loss हो गया 10,000 क्या मैं आपको बोल सकता हूँ क्या मैं आपको ये बोल सकता हूँ कि आपकी वाज़े से 10,000 का loss हो गया क्या मैं आप इस चीज को एगरी करेंगे क्या आप इस चीज को एगरी करेंगे आप बोलोगे सर ऐसा कैसे आपने मुझे कै बोला था P1 मैंने कौन सा प्रोडट्स सेल किया P1 मैंने कॉंप व्यूंड्स हैois Freeman 책 किया P1 आपने कितने यूनिट्स बो ले थे 1000 मैंने कितना यूनिट्स सेल किया 1000 आपने मुझे क्या बोला भुकम sol a कि कernहीं रूड्स है 100 मैंने कितने में selling price किया 100 अब अगर cost बढ़के 80 की जगह 90 हो जाता है जिस ज़े cost increase तो क्या मैं इसके लिए responsible हूँ कि सोच जोड़ा आपने मुझे बोला पीवन मैंने क्या सेल किया पीवन आपने बोला 1000 यूनिट मैंने कितना सेल किया 1000 आपने बोला selling price 100 मैंने कितने में इसके लिए जिम्मेदार हूं इसके लिए कौन जिम्मेदार रहेगा इसके लिए रहेगा अपका प्रोडक्शन मेनेजर अगर आपको मेरा पर्फॉर्मेंस देखना है एक्च्वल आपको क्या लेना पड़ेगा पीवन हजार यूनिट शेलिंट काईस हंड्रेड कोस्ट एक्टी ही लेना पड़ेगा विकएज प्रोफित मेनेजर इसर नॉट्स पॉन्सीबल पोर रहेखना हृँ प्रोडक्शन मेने लिखा भी आपको पर न्मेर 3 के 20 एड आपका पॉफिट हो गया 20 दाओ दी प्रॉफिट मेनीजर की वए से कुछ प्रॉब्लम नहीं है जो प्रॉब्लम हुआ है वो किसकी वज़े से हुआ है प्रोडक्शन मेनीजर की वए से इसका मतलब यह चीज आप ध्यान लखना आपसे बहुत मिस्टेक होगा बार-बा प्राइज माइनस बजट है इसी के ऊपर आपका में 22 में जबर दस एक कोश्चन आया हुआ है मैंने ओपन चैलेंज के साथ वो कोश्चन ए दो हुआ है अब आपको धियान रखना है फिरेंट इन पॉरिं आपको बनाया है वेनेवर देट नव कोनलिपूर कैस्ट अपैस्ट अट्टे पे होल्टिटिटि एक टेट नर्रेट वाइब अड़ीद के साथ वाएब देच्ट कांटिट इए कौनलिप्ली काश्च्ट इ अब इसमें मैं आपको क्या help करूंगा तो मैंने आपको क्या help करूंगा तो मैंने आपको लिखा है steps for solving कितने तरह के रहेंगे फ्रेंट्स पहला आपका कि सेल्स और है कि टर्नोवर है कि यह लापता क्या रहेगा इसको दो पार्ट कि इसको बोलते हैं प्रॉफिट और मार्जिन जिसको बोलेंगे कोस्ट वेरियांस कोस्ट में आपका एक आएगा material एक आपका आएगा labor एक आपका आएगा variable और एक आपका आएगा ओवर है कि अधिक आपका आएगा अधिक आपका आएगा और टर्नोवर वेरियांस उसमें आपका एक आएगा profit वेरियांस margin वेरियांस दूसरा आपका आएगा cost वेरियांस कॉस्ट में एक आपका material दूसरा आपका लेवर पीसरा आपका ओवरेड वेरियांस इतने तरह के टोटल आपने वास वेरियांस दरेंगे step 1 whatever information you have you just try to put into the tabular form और step number 2 मैं आपको बताऊंगा क्या how to calculate the variance so next lecture में आपको actual questions कराऊंगा इन आपको धियान रखना है whenever there is a quantity part you multiply by standard rate whenever there is a rate part you multiply by actual quantity analysis of material labor variable overhead always based on actual production budgeted profit equal to budgeted selling price minus budgeted cost but actual profit equal to actual selling price minus budgeted cost okay अगर आपको यह वीडियो पसंद है like करिए comment करिए friends के साथ share करिए channel को subscribe करिए thank you very much okay friends next lecture में आपन प्रोश्चिन सौल कर देए